हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि ट्रेडिंग जो है वो इंट्रोवर्ट्स के लिए बेस्ट क्यों है। मैं खुद एक इंट्रोवर्ट हूँ एंड अगर आप भी इंट्रोवर्ट हो तो अभी हम इंट्रोवर्ट्स की जो थोड़ी सी क्वालिटीज़ होती हैं वो हम डिस्कस करेंगे, तो आप उनसे पक्का रिलेट कर पाओगे अगर आप भी एक इंट्रोवर्ट हो। So the first one is, as introverts हमें बहुत अच्छा लगता है अकेले टाइम स्पेंड करना। हम ईजिली एक रूम में बैठ के घंटों के लिए अपने स्टॉक्स के चार्ट्स को हम स्कैन कर सकते हैं। बहुत हमें लोगों को लगता है कि उनको शायद बोरिंग लगेगा, बट हमें बहुत अच्छा लगता है। हम घंटों घंटों एक ही रूम में बैठ के आराम से एक ही काम कर सकते हैं पीसफुली, हमें उसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। हमें अकेले बैठ के रीडिंग करना बहुत पसंद होता है। हमें कोई न्यू कोई सब्जेक्ट के बारे में पढ़ना, कोई न्यू स्ट्रेटजीज के बारे में लर्न करना, ये हमें बहुत पसंद होता है। एंड मार्केट के लिए हमें ये सब चाहिए होता है। हमें बैठ के काफ़ी काफ़ी टाइम बैठ के स्टॉक स्कैन करने होते हैं, हमें काफ़ी रीड करना होता है, हमें मार्केट के बारे में तो रीड करना ही है, कंपनी के बारे में रीड करना है, हमें अपने बारे में रीड करना पसंद है, हमें साइकोलॉजिकल और बुक्स रीड करना पसंद होता है, हमें स्पिरिचुअल बुक्स रीड करना पसंद होता है। ये सब ट्रेडिंग के लिए बहुत अच्छा है। हम यूजुअली एज इंट्रोवर्ट्स अकेले काम ज़्यादा अच्छा करते हैं as compare to in a bigger teams. हमें एक जो कॉर्पोरेट कल्चर होता है, जो जिसमें टीम्स हो जाती है, फिर कॉर्पोरेट में जो फिर आपस में थोड़ी प्रॉब्लम्स होती है, पॉलिटिक्स हो जाती है, हमें वो सबसे बिल्कुल दूर रहना पसंद है। हम बहुत ईजिली अकेले काम करने के लिए ही बने हैं, हमें वैसे ही ज़्यादा अच्छा लगता है, हमें सूट भी करते हैं और हम उसी वे से हम ट्रेडिंग भी इसलिए बहुत अच्छी कर पाएंगे। हमें ज़्यादा कोई कॉल्स अटेंड करने का मन नहीं करता, हमें बहुत ज़्यादा मीटिंग्स अटेंड करने का नहीं मन करता। हम अकेले एक रूम में बैठ के पूरा दिन काम कर सकते हैं एंड बट हम बड़े किसी एनवायरनमेंट में, बड़े कल्चर में हम अच्छे से काम कर ही नहीं पाएंगे। हम अकेले ज़्यादा अच्छा डिसीजन लेते हैं एज़ कंपेयर टू हमें ग्रुप डिसीजन लेना हो अगर तो। ग्रुप में किसी बॉस के अंडर हम बिल्कुल काम नहीं कर सकते। ये अगर आप यहाँ तक बिल्कुल रिलेट कर पा रहे हो तो मुझे कमेंट्स में बताना, या फिर या फिर आप इस वीडियो को यहीं पे लाइक कर सकते हो सो दैट मुझे समझ आए, आप आपके कमेंट से ज़्यादा अच्छे समझ आएगा कि यस आप रिलेट कर पा रहे हो इन सारे पॉइंट्स के साथ। हम एज इंट्रोवर्ट्स हम बहुत अच्छे ऑब्जर्वर्स होते हैं, बिकॉज हम हमें थोड़ा बोलना कम पसंद है, इसलिए हम ऑब्जर्व ज़्यादा अच्छा करते हैं, ऑब्जर्व अच्छा करते हैं एंड साथ में हमें जर्नलिंग की भी हैबिट होती है। कहीं ना कहीं किसी ना किसी पॉइंट ऑफ लाइफ में आके आपको जर्नलिंग की हैबिट हो जाएगी। मुझे भी बहुत टाइम तक नहीं थी, मार्केट में आके मुझे जर्नलिंग करने का भी बहुत अब शौक चढ़ गया। अब जर्नलिंग तो रोज़ करनी करनी होती है। जब आप जर्नलिंग करते हो तो जर्नलिंग के अंदर आप अपने पैटर्न्स देखते हो, आपकी अपनी जो वीकनेस है, जो आपकी खुद के स्ट्रेंथ है, वो आपको जर्नलिंग में वो लिख लिख के आपके खुद बाहर निकलते हैं। एंड अपने पैटर्न्स को अगर आप समझ गए तो मार्केट में ट्रेडिंग में वो बहुत ज़्यादा हेल्प करती है।
Trading में लोगों को लगता है कि हमें चार्ट पैटर्न्स को समझना है, जितना ज़्यादा चार्ट पैटर्न समझेंगे उतनी अच्छी ट्रेडिंग होगी। I know chart pattern समझना ज़रूरी है, वो चार्ट पैटर्न्स देख के आपकी ट्रेडिंग एक्चुअल में इम्प्रूव होती है, बट उससे ज़्यादा इम्प्रूव होगी अगर आप खुद के पैटर्न्स देखो। खुद के पैटर्न्स के लोग ज़्यादा बात नहीं करते हैं। आपके खुद के पैटर्न्स जैसे कि अगर कौन सा स्टाइल ऑफ ट्रेडिंग आपको सूट करता है, मार्केट में अगर कितनी वॉलेटिलिटी होती है तो आप उससे भी खुद पैनिक हो रहे हो कि नहीं हो रहे हो, या फिर आप बहुत पीसफुली आराम से ट्रेड कर पा रहे हो। तो ये खुद के पैटर्न्स देखने के लिए आपको थोड़ा शांत स्वभाव वाला होना चाहिए। आपको जर्नलिंग करने की हैबिट आ ही जाएगी अपने आप अगर इंट्रोवर्ट हो। आपको अपने साइकोलॉजिकल पैटर्न्स दिखेंगे बिकॉज एज इंट्रोवर्ट्स आप अच्छे ऑब्जर्वर हो एंड आप इसे I am sure relate कर पा रहे हो, अभी तक के सारे पॉइंट्स रिलेट कर पा रहे हो। एंड इंट्रोवर्ट्स जो होते हैं वो जनरली बहुत ज़्यादा अग्रेसिव नहीं होते, बहुत ज़्यादा लाउड नहीं होते एंड उनको इसलिए एक चीज़ से दूसरी चीज़ पे बहुत जंप नहीं करना होता, वो एक ही चीज़ को बहुत आराम से कर सकते हैं। ट्रेडिंग में ये बहुत हेल्प करती है बिकॉज ट्रेडिंग में काफ़ी बारी मैंने देखा है लोग कितने कितने साल तक ट्रेड कर रहे हैं बट वो स्टिल अभी भी अपनी स्ट्रेटजीज़ को जंप कर रहे हैं। पहले कुछ और सीख लिया, फिर कुछ और सीख लिया, फिर वहाँ से वहाँ जंप कर गए, फिर एक स्ट्रेटजी अभी थोड़ा टाइम भी अगर काम नहीं करी उसको क्विट करके दोबारा किसी और स्ट्रेटजी पे जंप कर गए। वो पीसफुली एक कंसिस्टेंटली एक चीज़ नहीं कर पाते बस हाँ, बट हम as introverts I am sure कि हम ये चीज़ ईजिली कर पाते हैं। हमें ज़्यादा रिस्क नहीं लेना होता, हम ज़्यादा, हम वैसे भी रिस्क अवर्स होती है, हमें बहुत ज़्यादा नहीं पसंद न्यू न्यू चीज़ें बहुत ज़्यादा ट्राई करना, हम बहुत पीसफुली एक ही काम को बहुत आराम से कर सकते हैं एंड वो चीज़ आपको पता है ट्रेडिंग में कितना हेल्प करती है। अगर आप रिस्क बहुत ज़्यादा नहीं लेते हो, आप कभी भी बहुत बड़ी पोजीशन साइजिंग नहीं करोगे, आप एक नॉर्मल पोजीशन साइजिंग चलोगे एंड जब आपकी पोजीशन साइजिंग नॉर्मल है तो आप उन प्रॉफिटेबल स्टॉक्स को थोड़ा लंबा चला पाओगे। मार्केट में यही होता है कि प्रॉफिटेबल स्टॉक्स को लंबा कैसे चलाना है एंड जहाँ पे आपका जहाँ स्टॉप लॉस हो रहा है उसको कितनी जल्दी आपने कट करके आगे मूव हो जा मूव ऑन होना है नेक्स्ट ट्रेड पे। तो आपको इसी अपनी क्वालिटी की वजह से आपको मार्केट में बहुत हेल्प होती है, क्योंकि आप लंबा आराम से जब स्टॉक अच्छा लंबे टाइम तक राइड कर पाओ, एक प्रॉफिटेबल स्टॉक को easily without any pressure ride कर पाओ, तो आपके लिए उतने अच्छा हो जाता है। इंट्रोवर्ट्स जो होते हैं वो यूजुअली प्रेशर में थोड़ा काम रहते हैं, थोड़ा स्टेबल रहते हैं। ये उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाती है ट्रेडिंग में। जैसे अभी मैंने समझाया भी है, जब तक कोई ट्रेंड आपका इंटैक्ट है एंड जब तक वो ट्रेंड इंटैक्ट आपका रह रहा है, आप उस स्टॉक में बैठे हो, उसमें अगर बीच में कभी फॉल भी आता है, अनलेस एंड अनटिल आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट नहीं होता है, आप उसको बहुत आराम से राइड कर पाओगे। As compare to any aggressive person, वो शायद उससे पहले ही वो पहले ही वो कट करके निकल जाए एंड बाद में हो सकता है वो रिग्रेट करें कि यार मैंने जल्दी कट कर दिया, अभी तो वो नॉर्मल अपना ही रिट्रेस होके आगे चल रहा था स्टॉक, इसमें पर स्टॉक को एग्जिट करने का अभी तक कोई रीज़न ही नहीं था।
बट आप अगर इंट्रोवर्ट हो तो I am sure आप बहुत ईजिली उस स्टॉक में राइड कर पाओगे। जब तक यस ट्रेंड इंटैक्ट है तब तक ही राइड करना चाहिए। जब प्रॉपर ट्रेंड ही आपका चेंज हो गया तो आपको उसमें नहीं बैठना होता है। एंड ये ट्रेंड चेंज कैसे होता है, कोई स्टॉक को कब बाय करना है, कहाँ तक उसको होल्ड करना है, उसको कहाँ एग्जिट करना है, ये चीज़ आपने अगर बहुत ईजी वे में सीखनी है, बहुत पीसफुल वे में सीखनी है, तो नीचे मैंने अपने ऐप का आपको लिंक दिया हुआ है, वहाँ से ऐप डाउनलोड करके मेरा उसमें पूरे साढ़े पाँच छः घंटे का पूरा रिकॉर्डेड कंटेंट है। वहाँ से आप पूरा स्ट्रक्चर वाइज देख सकते हो, बिल्कुल बेसिक से लेके बेसिक कैंडलस्टिक्स क्या होती है, उसके बाद जो मेरी swing trading strategies है वो क्या है, उसके बाद चेकलिस्ट क्या होती है कोई भी ट्रेड लेने से पहले, देन जर्नलिंग बेसिक कैसे करनी है, देन फंडामेंटल्स की बेसिक्स कैसे है अगर आपने लॉन्ग टर्म या पोर्टफोलियो स्टॉक्स भी लेने हैं तो। तो सारा आपको कंटेंट पूरा मिल जाएगा नीचे, आप देख सकते हो उसके अंदर। एंड आई रियली वांट कि इसके बाद अब आपको और कुछ कंटेंट और ना देखना पड़े। हाँ, साइकोलॉजिकल कंटेंट देखते रहो, साइकोलॉजिकल बुक्स रीड करते रहो, स्पिरिचुअल बुक्स रीड करते रहो, बट टेक्निकल पार्ट के लिए I am sure इससे बाद आपको और कुछ नहीं, टेक्निकल की बुक्स रीड नहीं करनी पड़ेंगी, टेक्निकल के कोई आर्टिकल्स नहीं पढ़ने पड़ेंगे, टेक्निकल की वीडियोस नहीं देखनी पड़ेगी। जो है इसी में ही सारा कुछ है, इसी में सारा कुछ आपको समझ आ जाएगा, सफिशेंट है, इसी से आप पूरी लाइफ ट्रेड कर सकते हो टेक्निकल पार्ट से। यस, साइकोलॉजिकली स्पिरिचुअली वो आपको ग्रो करना पड़ेगा हमेशा, वो पूरी लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है, उससे आपने पीछे नहीं हटना, वो आपने करना भी है। But technical part I really want कि ये आपकी लास्ट इन्वेस्टमेंट हो, इसके बाद आप टेक्निकल के लिए आपको कोई इन्वेस्टमेंट ना करना पड़े, कहीं और ना जाना पड़े कुछ और समझने के लिए। तो I hope this video is helpful. I hope आप अगर इंट्रोवर्ट्स हो तो आप रिलेट कर पा रहे हो, आप रिलेट कर पाए तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताओ भी, मैं आपके सारे कमेंट्स रीड करता हूँ, आपके सारे कमेंट्स में रिप्लाई करता हूँ। एंड आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हो। अगर वहाँ पे आपने मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके अपने as a introverts brother sisters अगर आप कुछ अपने और भी कोई एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो, आप मुझे मेल कर सकते हो। मुझे खुद बड़ा अच्छा लगता है क्योंकि मुझे लगता है हम introverts physically one on one तो जाके किसी से ऐसे बहुत ज़्यादा बात नहीं कर पाते हम, बट येस हम टेक्स्ट में, हम डीएम में, मेल्स में बहुत अच्छे से जेलअप हो जाते हैं। एंड जब दो इंट्रोवर्ट्स मिलते हैं तो वो बहुत अच्छे से एक्सट्रोवर्ट हो जाते हैं, वो बहुत अच्छे से लिंक कर पाते हैं। तो आप भी अगर मेरे फेलो इंट्रोवर्ट हो, आप मुझे कुछ भी पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे रीच करो, नीचे कमेंट्स में कर सकते हो कमेंट, आप डीएम कर सकते हो इंस्टाग्राम में, मेल कर सकते हो, किसी वे से मुझे रीच करो। But I will be waiting for your message and I will see you in the next video. Thank you.